Hotel Rajmahal, episode 172, मिलन या जुदाई। मैं जो कर रहा हूं अपने पूरे होशो हवास में कर रहा हूं प्रिया, और बेहतर तो यही होगा कि मेरे इस फैसले में कोई भी मुझे कुछ ना बोले, विशाल ने प्रिया की बातों का जवाब देते हुए कहा। तभी विशाल की बातें सुनकर मल्लिका, जो अब तक खामोश खड़ी हुई थी, उसने विशाल की ओर देखते हुए कहा, मुझे किसी का तो नहीं पता विशाल, लेकिन मेरा पूरा हक है तुमसे यह जानने का कि आखिर तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है और यह क्या हरकत है। तुम ही तो मुझसे सगाई करना चाहते थे, फिर आज तुम ही मेरा हाथ राजवीर के हाथों में कैसे दे रहे हो? मल्लिका की बातें सुनकर विशाल के होठों पर मुस्कुराहट तैर गई और विशाल ने कहा, मैं ऐसा सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए कर रहा हूं मल्लिका, मुझे गलत समझने की बिल्कुल भी कोशिश मत करना। मैंने तुम्हारी आंखों में राजवीर के लिए जो देखा है वो मैं शायद कभी अपने लिए नहीं देख पाया। इसीलिए अब बस वही होगा कि तुम उससे शादी करो जिसके साथ तुम खुश हो। जो ये तुम्हारी आंखों की चमक है, तुम्हारे होठों की हंसी है, दिख रहा है मुझे कि तुम कितने बेमन से ये शादी कर रही हो। मैं भी इंसान हूं मल्लिका, मेरे भी सीने में दिल है जिसने कभी तुमसे प्यार किया और आज भी करता है। इसीलिए मैं तुम्हारे दिल की हर धड़कन को बखूबी पहचानता हूं। इतना कहकर विशाल खामोश हो गया और थोड़ी देर बाद फिर एक गहरी सांस भरते हुए बोला, मैं इतना भी मतलबी या बदमाश नहीं हूं मल्लिका जितना तुम मुझे समझ रही हो। अरे मैंने तुमसे प्यार किया है और मैं कभी भी तुम्हारी मर्जी के खिलाफ कुछ भी नहीं करूंगा। तुम्हारी खुशी ही मेरे लिए सब कुछ है। तुम मेरे लिए नहीं, राजवीर सर के लिए बनी हो। इतना कहकर विशाल ने राजवीर के हाथों में मल्लिका का हाथ दे दिया। विशाल की बातों को सुनकर मल्लिका की आंखों में आंसू भर आए और उसने मुस्कुराहट के साथ एक झलक विशाल की ओर देखा और उसके बाद राजवीर की ओर देखकर मुस्कुराने लगी। राजवीर को अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं हो रहा होता है। विशाल की ओर हैरानी से देखते हुए राजवीर ने कहा, तुम पक्का सच बोल रहे हो ना विशाल? कहीं मुझसे मजाक तो नहीं कर रहे? मजाक? और सर आपसे? नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वैसे अगर आपने मेरे पांच गिनते मल्लिका के हाथों में ये अंगूठी नहीं पहनाई तो जरूर मैं अपना इरादा बदल सकता हूं। इतना कहकर विशाल मुस्कुराने लगा। विशाल की बात सुनते ही राजवीर ने एक सेकंड की भी देरी नहीं की और विशाल के हाथ से अंगूठी लेकर तुरंत मल्लिका की उंगली में पहना दी। राजवीर के मल्लिका के उंगली में अंगूठी पहनाते ही चारों ओर तालियों की गड़गड़ाहट से वो पूरा बैंक्वेट हॉल गूंज उठा।
मल्लिका भी शर्म के मारे लाल हो चुकी होती है। उसे तो जैसे यकीन ही नहीं हो रहा होता कि सचमुच उसकी सगाई राजवीर से हो चुकी है। अपने और राजवीर के बारे में सोचते सोचते उसके मन में रखो और मेरे साथ चलो। मैं वादा करता हूँ, मैं तुम्हारे आज के इस दिन को और भी ज़्यादा यादगार बना दूँगा। राजवीर ने मल्लिका की आँखों में झांकते हुए कहा, ये दिन पहले ही मेरी ज़िंदगी का सबसे हसीन दिन बन चुका है राजवीर। ऐसा लग रहा है कि सच में मेरी ज़िंदगी आज तक अधूरी थी, जो अब तुम्हारे पास होने से पूरी हो चुकी है। मल्लिका ने भी राजवीर की आँखों में अपने लिए बेइंतहा प्यार देखते हुए कहा। तभी राजवीर का फ़ोन बजा और उसने जैसे ही उठाया तो सामने से आवाज़ आई, सर, जैसा आपने कहा था वैसा कर दिया है हमने। ये सुनते ही राजवीर के चेहरे पर मुस्कान तैर गई। मल्लिका ने हैरान होते हुए पूछा, क्या हुआ? मल्लिका ने यह कहा ही है कि तभी राजवीर ने उसके आँखों पर एक लाल रंग के मखमली कपड़े से पट्टी बाँध दी। <laughs> अरे ये ये क्या है राजवीर? मल्लिका ने अपने हाथों से उस पट्टी को छूते हुए कहा।
सरप्राइज है तुम्हारे लिए मल्लिका, राजवीर ने मल्लिका के सवाल का जवाब देते हुए कहा। अपनी मंजिल तक पहुंचने के बाद जब राजवीर ने मल्लिका की आंखों से पट्टी हटाई तो सामने का नजारा देखकर मल्लिका की आंखें चौंधिया गई। मल्लिका को यह समझ ही नहीं आ रहा होता है कि वो जो देख रही है वो महज सिर्फ एक सपना है या फिर हकीकत। सामने दूर दूर तक जयपुर की सबसे प्रसिद्ध लेक मल्लिका झट से पीछे मुड़ी तो देखा राजवीर नीचे घुटनों के बल बैठा उसकी ओर ही देख रहा होता है। तब मल्लिका भी घुटनों के बल बैठ गई और राजवीर की आंखों में झांकते हुए कहा, जब से आप मेरी जिंदगी में आए हैं मैं आपका ही तो हिस्सा हूं। मल्लिका जितनी खूबसूरत है, बातें उससे भी ज्यादा खूबसूरती से करती है, जिस वजह से हर बार राजवीर अपना दिल थाम लेता है। दोनों खामोश खड़े एक दूसरे का हाथ थामे लेक के उस शांत पानी की ओर देख रहे होते हैं। उन्हें अपनी उस खामोशी में भी एक सुकून का एहसास हो रहा होता है, जहां एक और राजवीर और मल्लिका एक दूसरे के साथ अपनी जिंदगी बिताने के सपने देख रहे होते हैं, वहीं दूसरी ओर विशाल मल्लिका के मम्मी पापा के साथ बैठा एक बहुत ही गंभीर बात कर रहा होता है। अंकल और आंटी, हो सकता है मेरी बोली बातें आपको बुरी लगे, पर एक बार मेरी बोली बातों पर गौर जरूर करिएगा। विशाल ने मल्लिका के मम्मी पापा की ओर देखते हुए कहा। विशाल, तुम कहना क्या चाहते हो, साफ साफ कहो। ऐसी कौन सी तुम्हारी बात है जो हमें बुरी लग सकती है?
विशाल की बातें सुनकर मल्लिका के पापा ने गंभीर आवाज में विशाल से कहा, अंकल, मैं बस इतना बोलना चाहता हूं कि मैंने मल्लिका की खुशी के खातिर मल्लिका का हाथ राजवीर के हाथों में दे दिया, लेकिन आप लोग तो बहुत अच्छे से जानते हैं ना कि राजवीर कितना अमीर है, और मेरी मानो तो इन अमीर लोगों का कोई भरोसा नहीं होता। कल को अगर खुदा ना खास्ता लेकिन मल्लिका से अगर राजवीर का मन भर गया और उसने मल्लिका को छोड़ दिया तो फिर हमारी मल्लिका का क्या होगा? कहां जाएगी वो? विशाल ने अपनी हर एक बात पर दबाव डालते हुए मल्लिका के मम्मी पापा से कहा। विशाल की इस बात को सुनकर मल्लिका के मम्मी पापा के चेहरे के हाव भाव बदल गए। कुछ देर अजीब सी खामोशी पूरे कमरे में पसरी रही और फिर उसी खामोशी को तोड़ते हुए मल्लिका की मम्मी ने उसके पापा और विशाल की तरफ देखते हुए कहा, मुझे विशाल की बातों में दम लग रहा है जी। इन अमीरजादों का कोई भरोसा नहीं होता है। इनके शौक और इनका मन तो मौसमों की तरह बदलते हैं, और फिर राजवीर की परवरिश तो विदेश में हुई है, फिर तो नहीं पता उसके शौक कैसे कैसे होंगे। हम तो खामखा ही खुश हो रहे थे कि चलो हमारी बेटी का रिश्ता इतने बड़े घर में हो गया, लेकिन हम लोगों ने भी इस बात की ओर ध्यान नहीं दिया। इतना कहकर मल्लिका की मम्मी ने विशाल की ओर देखते हुए कहा, वो तो भला हो जो विशाल यहाँ है और उसके दिमाग में ये बात आ गई। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा जो तुमने हमें ये सुझाव दिया, वरना कल को अगर कोई अनहोनी हो जाती तब तो लेने के देने हो जाते। अरे आंटी, आप ये सब बातें करके मुझे शर्मिंदा मत करिए। मैंने भले ही मल्लिका का हाथ राजवीर के हाथों में दिया है, लेकिन आज भी मैं मल्लिका से प्यार करता हूं। वो तो बस उसकी खुशी के लिए मैंने अपनी खुशी का गला घोट दिया। विशाल ने थोड़ा उदास होते हुए कहा। मल्लिका के पापा, जो अब तक मल्लिका की मम्मी और विशाल की बातें गौर से सुन रहे होते हैं, उन्होंने विशाल की ओर देखते हुए कहा, बात तो तुम सही कह रहे हो बेटा। मैं कल ही इस बारे में मल्लिका से बात करूंगा और उसे कहूंगा कि वो राजवीर और हमारी मुलाकात करवाए, जिससे हम सीधे राजवीर से ही इस बारे में बात कर सके। आखिर हम भी वहां अपनी बेटी दे रहे हैं, हमें भी पूरी तरह से निश्चिंत करना होगा कि हमारी बेटी उस राजवीर के साथ खुश रहेगी। मल्लिका के मम्मी पापा की बात सुनकर विशाल के चेहरे पर एक कुटिल सी मुस्कान तैर गई। तभी विशाल ने दोबारा मल्लिका के मम्मी पापा की ओर देखते हुए कहा, आ, अंकल, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। हाँ बेटा, बोलो, क्या रिक्वेस्ट है तुम्हारी? मल्लिका के पापा ने तुरंत विशाल की बातों का जवाब देते हुए कहा, आप बस प्लीज मल्लिका या राजवीर के सामने ये मत कहिएगा कि ये सुझाव मैंने आपको दिया है। वो दरअसल मैं नहीं चाहता कि उन लोगों को ये लगे कि मैं अभी भी मल्लिका से प्यार करता हूं। मैं उन लोगों के बीच कभी नहीं आना चाहता। मैं तो मल्लिका की खुशी में ही खुश हूं। विशाल ने अपनी हर एक बात पर दबाव डालते हुए मल्लिका के पापा से कहा, जिस पर मल्लिका के पापा ने मुस्कुराते हुए विशाल से कहा, हाँ बेटा, बिल्कुल। और वैसे भी मैं तुम्हारा नाम क्यों लाऊंगा बीच में? तुमने मुझे इतना अच्छा सुझाव दिया है, इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया। अच्छा अंकल, ठीक है, चलिए अब मैं चलता हूं। इतना कहकर विशाल वहां से चला गया। मल्लिका के घर से बाहर निकलते ही विशाल ने एक बार पीछे मुड़कर देखा और खुद से कहा, अपना सपना तो मैं हर हाल में पूरा करके रहूंगा, फिर चाहे इसके लिए मुझे कोई भी कीमत क्यों ना अदा करनी पड़े। आखिर मल्लिका और राजवीर की सगाई करवाने के पीछे क्या है राज? क्या विशाल के अमीर होने का सपना पूरा हो पाएगा? अगर हां तो कैसे? अब क्या होगी विशाल की अगली चाल? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए सुनिए होटल राजमहल, सिर्फ Pocket Fm पर।